ट्विन सिटी में इन दिनों निजी अस्पतालों की लापरवाही और मरीजों के साथ धोखाधड़ी किए जाने की शिकायतें लगातार मिलने से एक्शन में आए नर्सिंग होम एक्ट की टीम मौके पर पहुँची और संबंधित शिकायत पर जाँच कर मरीजों से चर्चा भी कर रही है। इसी कड़ी में नर्सिंग होम एक्ट के नोडल अधिकारी ने दो डॉक्टर समेत एक अस्पताल प्रबंधन को नोटिस भेजा है।
durg bhilai शहर में इन दिनों निजी अस्पतालों की लापरवाही और मनमर्जी की शिकायतें सामने आ रही है, जिसके चलते पिछले दिनों कार्रवाई करते हुए durg के आरोग्यम हॉस्पिटल का एक साल का आयुष्मान कार्ड से इलाज की सुविधा को बंद कर दिया गया है। इसके बाद बाकी निजी हॉस्पिटल के भी हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। लगातार मिल रही शिकायतों पर नर्सिंग होम एक्ट की टीम मौके पर पहुँच संबंधित शिकायत की जांच कर पीड़ित परिजनों से मुलाकात कर चर्चा कर रही है, जिसके बाद पिछले दिनों चार नर्सिंग होम संचालकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था, जिस पर जवाब संतोषपूर्ण नहीं होने के कारण साथ ही अस्पताल प्रबंधन से मरीज को सभी सुविधाएँ उपलब्ध न होने के बावजूद दूसरे अस्पताल भेजे जाने के कारण एक बार फिर से bhilai के तीन अस्पतालों से स्पष्टीकरण मांगा गया है। आपको बता दें, इन दिनों निजी अस्पतालों से लगातार शिकायतें मिल रही है। नर्सिंग होम एक्ट के नोडल अधिकारी अनिल शुक्ला ने गंभीरता दिखाते हुए उन सभी निजी अस्पतालों से महिला की मौत के बाद सभी अस्पताल आए जांच के घेरे में। इस दौरान अस्पताल से जांच कर रही डॉक्टर ने रिफर क्यों किया, इस पर भी जवाब मांगा गया। वहीं जिला अस्पताल में संविदा नियुक्ति पर रहे डॉक्टर प्राइवेट प्रैक्टिस करते मिले, जिन्हें भी नोटिस भेज स्पष्टीकरण मांगा गया है। इस दौरान डॉक्टर कुलदीप सिंह, डॉक्टर बलजीत कौर सहित शंकराचार्य अस्पताल के डीन को स्पष्टीकरण नोटिस जारी किया गया है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.